डेवलपर। सो आज का टॉपिक मेरी आ, खुद की प्रोफेशनल लाइफ से भी रिलेटेड है। टॉपिक आपने पहले से देख लिया होगा कि क्या हमें एक Technology से दूसरी Technology के अंदर स्विच करना चाहिए। बहुत से डेवलपर होते हैं वो कंफ्यूज रहते हैं कि लेट से वो भी पीएचपी के अंदर है या फिर वो नोड जेएस के अंदर है, उनको पाइथन में या फिर जावा में या फिर किसी और Technology के अंदर चेंज करना है। सो वो कंफ्यूज रहते हैं यार चेंज करना सही भी है कि नहीं है और चेंज करने से क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे और मेरी लाइफ से कैसे रिलेटेड है मैं ये आपको यही बताऊंगा। बट ये क्वेश्चन मैंने इंस्टाग्राम से उठाया था। अ, एक व्यूवर ने शायद मुझे क्वेश्चन करा था कि उनको अभी कोऑर्डिनेटर के अंदर एक्सपीरियंस है फोर और फाइव ईयर का, अब वो जावास्क्रिप्ट एंड नोड जेएस के अंदर स्विच कर रहे हैं। सो, क्या उनका डिसीजन ठीक है, कुछ ऐसा कुछ ना क्वेश्चन था। सो, मुझे ध्यान आया कि हाँ यार ये टॉपिक तो इंपॉर्टेंट है। बहुत से इवन स्पेशली होते हैं पीएचपी developers के अंदर, उनको लगता है कि नोड जेएस के अंदर या फिर पाइथन में चेंज कर लेते हैं, वहाँ पे अच्छी सैलरी मिल जाएगी, एमएनसी के अंदर जॉब मिल जाएगी, ऐसा उनका सोचना है, मेरा सोचना नहीं है। सो, क्या ये ठीक है कि नहीं है, तो इन सब के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये मेरी प्रोफेशनल लाइफ से कैसे रिलेटेड है मैं आपको बताता हूँ। मैंने आ, जब IT industry में काम शुरू करा था, सो मैंने स्टार्ट करा था H T M L C S S से। बट मुझे एक डायनेमिक लैंग्वेज चाहिए थी because H T M L C S S को हम लोग एक प्रॉपर programming language नहीं बोलते। सो, तब मैंने पी एच पी के अंदर काम शुरू करा था। बट uh, मेरा ऐसा कुछ प्लान था नहीं कि मैं पी एच पी से जावास्क्रिप्ट के अंदर मूव करूँगा। बट uh, मेरे पास एक प्रोजेक्ट आ गया था, मैं लास्ट कंपनी में था कैल्टन के अंदर, तो उन्होंने मुझे बोला कि एक मैनेजर थे हमारे वहाँ में, उन्होंने बोला कि यार आप रिएक्ट नेटिव में काम करोगे। सो, मुझे इंटरेस्टिंग Technology लगी मोबाइल डेवलपमेंट, मैंने कहा ठीक है काम करूँगा। सो, उस तरीके से आ, मैंने पीएचपी से जावास्क्रिप्ट में मूव कर लिया। आप बोलोगे जावास्क्रिप्ट, हाँ रिएक्ट नेटिव बेसिकली जावास्क्रिप्ट ही होती है, इसके अंदर React js या रिएक्ट नेटिव हो गया, एंगुलर हो गया, सारी की सारी जावास्क्रिप्ट के ही फ्रेमवर्क लाइब्रेरी है, तो हम लोग इसको जावास्क्रिप्ट ही बोल के चलेंगे, अदरवाइज एक फ्रेमवर्क का नाम लेने लग गए ना तो लंबी कहानी हो जाती है। सो, तब मैंने चेंज करा था, बट मेरा उस टाइम पे ऐसा कुछ मूड था नहीं कि मुझे पीएचपी के अंदर जॉब नहीं मिल रही, पैसा नहीं मिल रहा और मुझे जावास्क्रिप्ट के अंदर जाना है। बस वो एक मूव था और मेरा इंटरेस्ट था मोबाइल डेवलपमेंट के अंदर, तो मैं आ गया था। बाद में जो मुझे प्रोजेक्ट्स मिले वो रिएक्ट के अंदर भी मिले, एंगुलर के अंदर मिल, भी मिले, एक इवन मैंने लारावेल के अंदर भी करा दो तीन साल बाद में, और अब मैं React js के अंदर फिर से काम कर रहा हूँ, इवन इलेक्ट्रॉन में भी काम कर रहा हूँ अब मैं। सो क्वेश्चन क्या बनते हैं, पहले आ, मैं आपको बता देता हूँ कि मेन पॉइंट्स क्या रहने वाले हैं। मैंने कुछ नोट डाउन करे हैं ताकि कुछ पॉइंट्स मिस ना हो जाए, because video के अंदर मैं एडिटिंग नहीं करता बिल्कुल भी, जो बोलता हूँ एक बार में बोलता हूँ, तो कुछ पॉइंट्स मिस ना हो जाएं। सो, सबसे हम लोग पहले ये देखेंगे कि लोग चेंज करते क्यों हैं। आ, लोग नहीं बोलूँगा मैं, developers बोलूँगा, because we are in a professional life. So मैं बोलूँगा यहाँ पे developers Job Change करते क्यों हैं। सेकेंड क्वेश्चन ये आता है कि क्या चेंज करना ठीक है या नहीं है। आफ्टर that क्या कोई और बेटर सोल्यूशन हो सकता है, हमें स्विच ना करना पड़े एक, एक Technology से लेके दूसरी Technology के अंदर, कुछ बेटर ऑप्शन हो सकता है।
एंड आफ्टर that कि हमें चेंज कब करना चाहिए, कब सही टाइम होता है, उसके बाद हमें चेंज नहीं करना चाहिए। कोई एक्सपीरियंस लेवल होता है, कोई सैलरी होती है, कोई Technology चेक चेक करनी होती है वो, और अगर चेंज करना चाहिए तो किस तरीके की programming language हमें चूज कर चूज़ करनी चाहिए। ये सारे पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि developers चेंज करते क्यों Technology. अब पहला, अगर वो अपनी खुद की मर्जी से करते हैं तो उनको लगता है कि उनकी खुद की Technology जिसे वो काम कर रहे हैं उसके अंदर ज़्यादा पैसा नहीं है। इवन जो नोड डेवलपर, जावास्क्रिप्ट डेवलपर और पीएचपी डेवलपर, इनको पाइथन बहुत ज़्यादा पसंद आती है कि यार पाइथन में काम करेंगे पैसा मिलेगा। हाँ, अभी पाइथन इंडिया के अंदर, इवन मैं अगर बोलूँ तो साउथ एशिया के अंदर, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इनके अंदर न्यू लैंग्वेज है, इसमें पैसा खूब मिलता है। सो uh, ये एक रीज़न होता है कि इनको लगता है कि हमारी Technology के अंदर पैसा कम है, सो हम Technology स्विच कर लेते हैं, हमें काफ़ी अच्छा पैसा मिलेगा। uh, इसके हिसाब से, पैसे के हिसाब से अगर हम लोग एक Technology से दूसरी दूसरी Technology में चेंज करते हैं तो हर बार ये सही डिसीजन नहीं होता। समझाऊंगा कैसे, बट दूसरे रीजंस देख लेते हैं। सेकंड रीज़न ये होता है कि पैसे के अलावा कि उनको Technology में मज़ा नहीं आ रहा होता। उनको लगता है कि यार मैं अभी सॉफ्टवेयर्स बना रहा हूँ, मान लीजिए कि वो जावा में काम करते हैं, वो विंडोज़ के एप्लीकेशंस बनाते हैं, सॉफ्टवेयर बनाते हैं, बट उनको लगता है कि मुझे मोबाइल डेवलपमेंट में जाना है, मुझे वेब के अंदर जाना है, मुझे एआई के अंदर जाना है, तो उस वजह से वो चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे सैलरी का इशू नहीं होता, यहाँ पे होता है उनके इंटरेस्ट का इशू, उनके पैशन का इशू। आफ्टर that एक चीज़ होती है कि लेट से कोई अभी नोड जेएस के अंदर है, बट नोड जेएस के अंदर उस कंपनी के अंदर प्रोजेक्ट नहीं है, सो उनको ऑर्गेनाइजेशन खुद बोलती है कि आप या तो लीव कर जाओ या फिर किसी और Technology के अंदर मूव कर जाओ। ऐसा मेरे प्रीवियस कंपनी के अंदर मेरे कुछ कलीग्स के साथ हुआ था, मेरे साथ नहीं हुआ था। कौन सी प्रीवियस, तीन चार प्रीवियस उनमें से किसी के साथ हुआ था, मैं ऐसे नहीं बता सकता, गलत लगता है because company का रिव्यूज चला जाता है। वैसे कंपनी वाले कुछ बोलते नहीं है, बट स्टिल फिर भी। सो, ये दो तीन रीज़न होते हैं। सो, पहला क्वेश्चन मुझे वैलिड क्यों नहीं लगता, जो मैं आपको ये बोलता हूँ कि एक Technology में पैसा नहीं है, दूसरी Technology के अंदर पैसा है, अगर आप ये सोचते तो। देखो, Technology के ऊपर हम हर बार पैसा डिपेंड करता है जरूरी नहीं होता, ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर भी पैसा डिपेंड करता है। स्टार्टअप कई बार बहुत अच्छा पैसा दे देती है अगर उनके पास फंडिंग है तो। कई बार स्टार्टअप के पास क्रंच होता है, प्रोजेक्ट ज़्यादा नहीं होते, स्मॉल बजट के प्रोजेक्ट होते हैं तो पैसा कम मिलता है। आप किस टाइम पे ज्वाइन करते हो, कितनी जल्दी ज्वाइन कर सकते हो, कितनी जल्दी कंपनी को रिक्वायरमेंट है और कंपनी किस लोकेशन के ऊपर है। इवन मैं इंडिया की बात करूँ, बॉम्बे बेंगलोर के अंदर आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा एज कंपेयर टू दिल्ली, तो ये काफ़ी सारे रिस्पेक्ट हो जाते हैं। बट स्टिल पीएचपी डेवलपर वालों को लगता है कि नहीं, उनको जावास्क्रिप्ट के अंदर और नोड जेएस के अंदर पैसा मिलता है तो इसलिए वो स्विच कर जाते हैं। करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए वो अलग बात है, मैं आपको बताऊंगा, बट अभी हम पॉइंट्स डिस्कस कर रहे हैं। सेकंड चीज़, जब बात इंटरेस्ट की जाती है तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। अगर आपका इंटरेस्ट है, अभी आप वेब में हो, आपको मोबाइल में जाना है, एआई के अंदर जाना है, तो नो डाउट आप आराम से स्विच कर सकते हो because आपका इंटरेस्ट जब तक नहीं बनेगा तो आप किसी में काम ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाओगे। थर्ड चीज़ है ऑर्गेनाइजेशन। जब आपको ऑर्गेनाइजेशन फोर्स करती है कि आप Technology चेंज कर लो, सो, मेरे हिसाब से आपका पहला मूव होना चाहिए न्यू जॉब सर्च करना। रीजन बीइंग आपको उस Technology कुछ भी नहीं पता। मान लीजिए एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि अभी आप नोड जेएस के अंदर हो और कंपनी बोलती है कि नहीं अभी पीएचपी के अंदर प्रोजेक्ट है, आप पीएचपी के अंदर प्रोजेक्ट करो और हम या फिर कंपनी लीव कर जाओ। आप पीएचपी के अंदर एक बार चेंज कर लेते हो, बट होगा क्या, कुछ दिन के बाद में अगर उसी कंपनी के अंदर पीएचपी के अंदर प्रोजेक्ट नहीं रहा फिर क्या करोगे, तो फिर आपको पाइथन में डाल देंगे, फिर आपको जावा में डाल देंगे। तो ये एक सॉलिड फंडामेंटल नहीं है, इस तरीके से हमें काम नहीं करना चाहिए। अगर आपका आपको लगता है कि यार नहीं मैं भी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ कि मुझे दूसरी जॉब ईजिली मिल जाएगी, ये कंपनी मुझे अच्छा पैसा दे रही है, मैं स्टेबल हूँ, तो ही आप चेंज करो, अदरवाइज आप मूव ऑन कर जाओ किसी अच्छी कंपनी के अंदर। Because एक बार आपने नोड जेएस सीखा, फिर पीएचपी सीखा, फिर थोड़े दिन बाद में जावा सीखा, तो इस तरीके से आप Technology चेंज करते रह जाओगे, कभी भी एक्सपर्ट नहीं बन पाओगे। और जब आप छः सात साल के एक्सपीरियंस पे होते हो तो आपको एक Technology के अंदर एक्सपर्ट होना काफ़ी सही रहता है। अगर मैं अगर बोलूँ तो ज़रूरी होता है एक्चुअली, because तब आप एक एज अ लीड काम करते हो। और अगर आप स्टिल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं कर पाओगे, because कभी आपने पीएचपी पे काम करा है, कभी जावास्क्रिप्ट पे काम करा है, कभी पाइथन पे काम करा है, एक्सपर्ट नहीं हो पाओगे, जूनियर्स की प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं कर पाओगे, खुद स्टक रहोगे, तो उसके अंदर कोई मज़ा नहीं आता। उससे अच्छा ये है कि आप ऑर्गेनाइजेशन चेंज करके एक Technology के ऊपर एक्सपर्ट ही बने रहो। दो Technology कर सकते हो, बट जो कंपनी आपको खुद फोर्स करे Technology चेंज करने के लिए, वो तीसरी Technology करने के लिए बोल सकते हैं, चौथी Technology करने के लिए बोल सकते हैं, तो उससे अच्छा है कि वहां से मूव ऑन कर जाओ। तो ये थे चेंज करते क्यों है, क्या चेंज करना ठीक है? एक तो मैंने आपको बता दिया बिल्कुल गलत है अगर आपको ऑर्गेनाइजेशन बोलती है तो। अगर आपका पैशन है तो परफेक्ट है, आप कर जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब थर्ड चीज आती है, जब बात आती है पैसे की। अगर आपको लगता है कि पीएचपी के अंदर लेट से कि पैसा कम है या फिर नोड जेएस में पैसा कम है, आपको पाइथन में जाना चाहिए, जूलिया में जाना चाहिए, गोलैंग के अंदर जाना चाहिए, मोबाइल डेवलपमेंट में जाना चाहिए, अगर आपको ऐसी चीज़ें लगती हैं, सो ये डिसीजन आपको टाइमली लेना चाहिए। आप टाइमली का क्या मतलब है यहाँ पे, मान लीजिए कि आपको सात साल का एक्सपीरियंस है, सात साल तक आपने पीएचपी में काम करा और आप अब आपका मन कर रहा है कि यार मुझे तो नोड जेएस में काम करना है। कंप्लीटली रॉन्ग डिसीजन, समझो इस चीज को। आपको सात साल का एक्सपीरियंस है, जब आपको नौ दस साल का भी, इवन आठ साल का या फिर दस साल का एक्सपीरियंस हो जाता है ना, तब आपसे ऐसा एक्सपेक्ट नहीं करा जाता कि आप एक जूनियर डेवलपर काम करो। आपको as a senior developer treat करा जाता है, आपको हेल्प करनी होती है जूनियर्स की, और उस टाइम पे आप Technology चेंज करके बैठे हो। आपको जावास्क्रिप्ट में एक या दो साल का एक्सपीरियंस होगा, मान लो कि आपने पीएचपी से जावास्क्रिप्ट में चेंज करा, एक या दो साल का एक्सपीरियंस होगा, आपसे जूनियर क्वेश्चन पूछेंगे क्या बोलोगे, नहीं यार मुझे तो नहीं आता, मैंने तो पाँच साल पीएचपी पे काम करा है, अब मुझे इसका आइडिया नहीं है।
आप चार पाँच साल तक जावास्क्रिप्ट में काम करोगे, तब आपको हुआ पंद्रह साल का एक्सपीरियंस। पंद्रह साल के ऊपर लोग मैनेजर बन जाते हैं, आप तब तक डेवलपर ही बने रहोगे। बेटर सॉल्यूशन क्या है? बेटर सॉल्यूशन ये है कि अगर आपको सात आठ साल का एक्सपीरियंस है तो आप अपनी दूसरी स्किल्स के ऊपर ध्यान दो, डेटा स्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान दो, कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर ध्यान दो, क्लाइंट हैंडलिंग के ऊपर ध्यान दो, आप एक टीम लीड बनने की कोशिश करो। जब आप एक टीम लीड बन गए, उसके बाद दो तीन साल बाद में, तीन चार साल बाद आप मैनेजर बन जाओगे, और तब आप चाहे कोई भी Technology के डेवलपर को हैंडल करो, उस टाइम आपको कोड थोड़ी ना लिखना होता है, आपको क्लाइंट हैंडल करना होता है, टीम मैनेज करनी होती है, राइट। तो उस टाइम पे आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी कि अब आप पीएचपी के प्रोजेक्ट को मैनेज करते थे तो आप नोड के प्रोजेक्ट को मैनेज नहीं कर पाओगे, पाइथन के प्रोजेक्ट को मैनेज नहीं कर पाओगे, ऐसा कभी नहीं होगा। आप एक मैनेजर बनने के बाद कोई भी प्रोजेक्ट मैनेज कर सकते हो, तब आपको सैलरी का इश्यू नहीं आएगा। Because चाहे आपने पाइथन करी हो, चाहे पीएचपी करी हो, चाहे नोड करी हो, जब आप एक मैनेजर बनते हो, एक सीनियर पोस्ट के ऊपर जाते हो, आप इक्वल हो जाते हो हर जगह से, ठीक है। तो अगर आपको छः साल का, सात साल का, इससे ज़्यादा का एक्सपीरियंस है तो कभी भी एक Technology चेंज करने की मत सोचो, उसके अंदर ही और प्रोफेशनल बनो और अपनी एक्स्ट्रा स्किल्स ऐड करो। कुछ सर्टिफिकेशंस होती हैं, ये यूडमी वाली सर्टिफिकेशन नहीं, बहुत अच्छी अच्छी सर्टिफिकेशन होती हैं टीम लीड के लिए और एसोसिएट मैनेजर के लिए, असिस्टेंट मैनेजर के लिए, मैनेजर के लिए। आप वो करो और अपना पोस्ट ऊपर बढ़ाओ, सीनियर बनो, ना कि आप Technology चेंज करो। सो Technology चेंज करने का सही टाइम क्या है, अब ये क्वेश्चन आता है। अगर आप एक या दो साल के तक हो या फिर तीन साल तक भी हो, तब आप Technology चेंज कर सकते हो, तब कोई दिक्कत नहीं आती है इतनी। Because usually हम लोग क्या मानते हैं, जब आपको तीन साढ़े तीन साल तक का एक्सपीरियंस होता है तो हम आपको जूनियर डेवलपर ही मानते हैं। तो आपसे हमारी इतनी एक्सपेक्टेशंस नहीं होती एक कंपनी की कि आप एक टीम को लीड करो, क्लाइंट को हैंडल करो, तब आप Technology स्विच कर रहे हो, that's okay, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच साल तक का जब आपको एक्सपीरियंस होगा तो स्टिल आपको दो programming language की ठीक ठाक नॉलेज होगी उसके बाद। बट हाँ, ऐसा ध्यान रखना कि ऐसा मत करना तीन साल के बाद भी कंपनी चेंज कर ली, पाँच साल के बाद, सॉरी not company, actually मैं क्या बोल रहा हूँ, तीन साल के बाद भी Technology चेंज कर ली और फिर से पाँच साल के बाद भी Technology चेंज कर ली, आप ऐसा मत करना। बस एक बार Technology चेंज कर लो, अपना माइंड मेकअप कर लो, अच्छे से स्टडी कर लो मार्केट में कि क्या फ्यूचर के अंदर होने वाला है, और उसके बाद में आप एक Technology के ऊपर स्टेबल रहो। अब आप ये बोलोगे कि यार हमें एक ही Technology करनी चाहिए, दो Technology करने में कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं नहीं, दो Technology करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे आप Technology पांच भी कर लो, बट एक के अंदर आप कंप्लीटली एक्सपर्ट बनो। आपको कोई नींदों में भी क्वेश्चन पूछे ना कि यार ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या हो सकता है इस programming language के अंदर, आप नींदों में भी आंसर कर दो, ऐसे बन जाओ। तब आपको लाइफ में कभी प्रॉब्लम भी नहीं आएगी, कभी जॉबलेस भी नहीं होगे। मार्केट के अंदर कितना ही रिसेशन आ जाए, कितनी ही जॉब्स चली जाएं, अगर आपको नॉलेज है तो आपको कोई नहीं हिला सकता, पैसा भी खूब मिलेगा आपको, मुंह फाड़ के पैसा मांगो, अच्छे इंटरव्यूज दो, पैसा मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, सो हमने डिस्कस कर लिया कि जब हमारे पास छः सात साल एक्सपीरियंस हो तब हमें जॉब चेंज नहीं करनी, Technology चेंज नहीं करनी चाहिए। जॉब पता नहीं मेरे दिमाग में आज क्यों आ रहा है। दो तीन साल तक एक्सपीरियंस है तो आप Technology चेंज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, आप जैसे मैंने आपको बताया कि कोई और तरीका है, एक तरीका तो ये है कि आपको छः सात साल का एक्सपीरियंस है तो अपनी स्किल्स को इंप्रूव करो, सीनियर बनो, टीम लीड बनो, प्रोजेक्ट मैनेजर बनो, सब बराबर आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे पीएचपी हो चाहे पाइथन हो। सेकंड चीज ये है, आप फुल स्टैक डेवलपर बन जाओ। अब ये क्या होता है, लेट्स से कि आप अभी पीएचपी डेवलपर हो और आपको मन हो रहा है कि मुझे Technology स्विच करनी है, स्विच मत करो, पीएचपी के अंदर भी काम करो, बट जावास्क्रिप्ट के अंदर या तो एंगुलर के ऊपर कमांड कर लो या रिएक्ट पे के ऊपर काम कर, कमांड कर लो या फिर व्यू के ऊपर कमांड कर लो, आप फुल स्टैक डेवलपर बन जाओगे। उस टाइम पे <clears throat> कभी भी आप ये मत बोलना कि मैं अब जावास्क्रिप्ट डेवलपर हूँ, आप हमेशा बोलना मैं फुल स्टैक डेवलपर हूँ। फुल स्टैक कोई अलग से नहीं होते, भगवान के दिए हुए परिंदे नहीं होते हैं, उनको एक बैक एंड Technology आती है, एक फ्रंट एंड Technology आती है, बस वही फुल स्टैक डेवलपर होते हैं। पीएचपी आपको आती है, फॉर एग्जांपल रिएक्ट और या फिर एंगुलर या फिर व्यू सीख लो इंटरमीडिएट लेवल पे जावास्क्रिप्ट करके, ऑब्वियसली जब तक जावास्क्रिप्ट नहीं हो ये चीज़ आपको आने वाली है नहीं। अगर आप सोचते हो कि बिना जावास्क्रिप्ट करे आप रिएक्ट, एंगुलर या फिर व्यू के अंदर साइंटिस्ट बन जाओगे तो ऐसा नहीं होने वाला। पहले आपको एटलीस्ट इंटरमीडिएट लेवल की जावास्क्रिप्ट आनी चाहिए। सो तब आप एक फुल स्टैक डेवलपर बन जाओगे, उसकी वैल्यू और ज़्यादा होती है, उसको पैसा और अच्छा मिलता है। तो और अगर आप जावास्क्रिप्ट डेवलपर हो, फ्रंट एंड डेवलपर हो और आपको लगता है कि यार नहीं मुझे बैक एंड Technology सीखनी चाहिए, तो नोड सीख लो, पीएचपी सीख लो और खुद को फुल स्टैक डेवलपर की लिस्ट में ले आओ। ठीक है। <clears throat> एक चीज़ और, H T M L C S S developer भी ऐसा बोलते हैं कि यार उनको मूव करना है, जैसा मैंने करा, मुझे लगता था कि H T M L C S S एक प्रॉपर programming language नहीं है और वैलिड रीजन है, ठीक है, they are not actually proper programming language. So तब हमें स्विच करना हो तो स्विच नहीं करना आपको, तब भी आप लेट्स से आपको H T M L C S आती है, आप जावास्क्रिप्ट रिएक्ट सीख लो, आपकी प्रोफाइल में ऐड हो जाएगा, बाद में आप नोड सीख लेना। अदरवाइज अगर आपका H T M L C S S है और आप रिएक्ट और एंगुलर ये चीज़ें सीख लेते हो तो परफेक्ट कॉम्बिनेशन बन जाता है, मार्केट में बहुत पैसा मिलेगा। ठीक है। सो इस तरीके से आप एक Technology को छोड़ो मत कभी भी। अगर आप कुछ नई स्किल्स ऐड करते हो तो वो एक बेटर सॉल्यूशन है। ठीक है। सो ये मेरे सारे ओपिनियंस थे और यूजली अभी भी ऐसे uh, जब मैं इंटरव्यूज लेता हूँ तो छः सात साल एक्सपीरियंस वाले जो लोग आते हैं उनमें से एक दो रिज्यूमे मिल जाते हैं जिन्होंने पाँच पाँच साल तक छः छः साल तक पीएचपी में काम करा होता है, एक साल से वो रिएक्ट में काम कर रहे होते हैं, फिर वो बोलते हैं मैं तीन चार साल एक्सपीरियंस है, इंटरव्यू लेते हैं, कुछ नहीं आता। तो ऐसा बनने से बेटर है कि अगर आपको किसी और Technology के अंदर जॉब चाहिए भी, मान लो फुल स्टैक भी बनना है, जब जब तक Job Change करने की मत सोचो जब तक आप लोग जो सेकंड Technology आप लर्न कर लो उसके अंदर अच्छी खासी नॉलेज ना गेन कर लो। और कोशिश करो, जब आप Technology Change करते हैं तो लोग सोचते हैं यार मैं कंपनी चेंज कर लेता हूँ उसमें अपने आप Technology Change हो जाएगी थोड़ा बहुत पढ़ के। अपनी करंट कंपनी के अंदर ही क्यों नहीं ट्राई करते पहले, वहाँ पे आपको इंटरव्यू देने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। मेरे साथ भी तो ऐसा ही हुआ था, मैं तो पीएचपी डेवलपर ही था, मुझे तो खुद ही ऑफर कर दिया था। ऐसा कुछ नहीं था कि मैं कोई बहुत बड़ा ही डेवलपर था, उस टाइम मैं भी नॉर्मल डेवलपर ही था। आप अपने खुद के ही मैनेजर से, खुद के ही टीम लीड से बोलो कि मुझे दूसरी Technology में काम करना है। काफ़ी बार चांसेस होते हैं कि वो आपको अलाउ कर देते हैं कि ठीक है कर लो काम, कोई दिक्कत नहीं है, आप एक नई Technology सीखोगे तो हमें फ़ायदा है, आपको <clears throat> आपसे हम लोग रिएक्ट के प्रोजेक्ट भी कराएंगे और पीएचपी के प्रोजेक्ट भी कराएंगे, नोड जेएस के प्रोजेक्ट भी कराएंगे, जो भी आपको Technology आती है, तो वो कभी मना नहीं करते आपको। सो दैट्स ऑल, ये मेरे ओपिनियंस थे और मुझे कमेंट के अंदर करके बताना कि कैसे लगे आपको ओपिनियंस। कुछ प्रॉब्लम लग रही है तो मुझे बताना कि नहीं इसका ये बेटर सोल्यूशन हो सकता है, because nobody is perfect. हो सकता है कि मैं कुछ मिस कर रहा हूँ, आपके पास कुछ बेटर ऑप्शन हो, कुछ सही बता पाओ। एंड <clears throat> गला सूख रहा है पता नहीं क्यों। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़, हमारे एक लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं। So I really need your support. आप अपने कमेंट्स दो, फीडबैक्स दो कमेंट बॉक्स के अंदर, एंड वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much for watching this video.